स्वागत है साथियों आपके अपने ही चैनल MASTERMIND पे। मित्रों, आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे गिलफोर्ड का सिद्धांत, जो बुद्धि चैप्टर से रिलेटेड है। देखिए, हम लोग जानेंगे कि जेपी गिलफोर्ड का सिद्धांत क्या होता है, ठीक है ना। ये सिद्धांत जो है कारक विश्लेषण तकनीक पर आधारित मानव बुद्धि के विभिन्न तत्वों या कारकों को प्रकाश में लाने का प्रतिमान विकसित किया। तो इस सिद्धांत को पदानुक्रमिक सिद्धांत या त्रियामी सिद्धांत भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, गिलफोर्ड के सिद्धांत को पदानुक्रमिक सिद्धांत या त्रियामी सिद्धांत भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत संज्ञान, स्मृति और मूल्यांकन, ठीक है, और अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन, ये सभी इसके अंतर्गत आता है। देखेंगे संज्ञान क्या होता है। Congination, जिसका अर्थ होता है खोजना या पहचान करना, उसके बारे में जानने की चेष्टा करना। स्मृति यानी कि Memory, जिसका अर्थ होता है जो संज्ञान में आया है उसे धारण करना। आपको सबसे पहले Memory में कब आता है, जो पहले संज्ञान में आएगा तब ना आप धारण कीजिएगा, तो वो आपका इस Memory कहलाता है। तीसरा आपका इसके अंतर्गत आता है मूल्यांकन, Evaluation. इस प्रक्रिया के अंतर्गत व्यक्ति जो कुछ जानता है वह स्मृति में रहता है, जो कुछ वह मौलिक चिंतन में निर्मित करता है उसके परिणामों की अच्छाई या सत्यता, उपयोगिता के विषय में निर्णय लेता है, यानी कि उसका जो मूल्यांकन करता है। तो सबसे पहले व्यक्ति क्या करता है, जानता है, खोजता है, इसके बाद धारण करता है, Memory कहलाता है। इसके बाद उसका निर्णय करता है तो मूल्यांकन कहलाता है। अब आपको पढ़ना है, यहाँ ध्यानपूर्वक सुनिएगा। इसमें बच्चा हमेशा कंफ्यूज करता है, आप लोग भी शायद कंफ्यूज करते होंगे, लेकिन आज क्लियर कर लेना है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा। देखिए, अब आपका आता है अभिसारी चिंतन, जिसको Convergent thinking बोलते हैं। इसमें ये क्या होता है कि ये फैक्ट आधारित होता है, ठीक है ना, यानी कि जो आपका तथ्य रहता है, जो परंपरा या प्रचलन में स्वीकृत हो, जैसे कि दो प्लस दो हमेशा चार ही होगा मित्रों, तो ये क्या है आपका अभिसारी चिंतन है, कन्वर्जेंट है, ठीक है। वहीं अभिसारी अपसारी चिंतन में क्या होता है कि विभिन्न तरीके से सोचा जाता है, कई उपायों से, तो वो आपका क्या कहलाएगा, Divergent thinking कहलाएगा। इसी के बारे में दिया हुआ है कि इसके अंतर्गत व्यक्ति विभिन्न दिशाओं, विभिन्न मार्गों से विभिन्नता के साथ समस्या का हल निकालता है तथा व्यक्ति का परिणाम की अच्छाई तथा उपयोगिता के संदर्भ में निर्णय लेता है।
आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन इसी के अंतर्गत आता है। अब देखिए यहां आप लोग समझिएगा, Convergent thinking का मतलब होता है जो फैक्ट पर आधारित रहता है, जो सत्य है, स्वीकार है। देखिए अगर बुद्धि किस चिंतन के अंतर्गत आएगा तो क्या होगा बताइए आप लोग? बुद्धि आपको अभिसारी चिंतन के अंतर्गत आएगा, ठीक है ना। बुद्धि क्योंकि ये सत्यता की बात करता है। और बुद्धिमान बालक किस चिंतन के अंतर्गत आएगा तो अपसारी चिंतन, Divergent thinking के चिंतन के अंतर्गत आएगा, क्योंकि वो बहुत तरीके से सोचता है, विभिन्न उपायों से सोचने का काम करता है। वहीं अगर आपको एग्जाम में पूछता है कि सृजनात्मक बालक या सृजनशील बालक किस चिंतन के अंतर्गत आता है तो अपसारी चिंतन यानी कि Divergent thinking, वो विभिन्न समस्याओं से विभिन्न तरीके से सोचने का काम करता है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, गलत मत कर दीजिएगा। बुद्धि हमेशा अभिसारी में होता है, ठीक है ना, कन्वर्जेंट में, अपसारी मत कर दीजिएगा, ठीक है। और बुद्धिमान बालक बोले तब अपसारी में होगा। तो ये था अभिसारी और अपसारी चिंतन, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपका क्या है, अब है कि गिलफोर्ड एवं उसके सहयोगियों ने अपने अध्ययन एवं प्रयासों के द्वारा यह प्रतिपादित करने की कोशिश की कि हमारे किसी भी मानसिक प्रक्रिया अथवा बौद्धिक कार्य को तीन आधारभूत आयामों यानी कि संक्रिया, इसको ऑपरेशन, सूचना सामग्री तथा विषय वस्तु तथा उत्पादन में विभाजित किया जा सकता है। इन्होंने जेपी गिलफोर्ड और इनके साथी ने यह बताया अध्ययन करके कि किसी भी हमारी किसी भी मानसिक प्रक्रिया अथवा बौद्धिक कार्य को तीन आधारभूत आयामों में हम लोग विभाजित कर सकते हैं। संक्रिया में, सूचना सामग्री, विषय वस्तु तथा उत्पादन में विभाजित किया जा सकता है। आगे आपको पढ़ना है हावर्ड गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत। ध्यान रखिएगा, बहुबुद्धि सिद्धांत पूछे तो गार्डनर महोदय। तो गार्डनर, हावर्ड गार्डनर महोदय ने उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में बुद्धि का एक नवीन सिद्धांत प्रतिपादित किया, जिसे गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। तो कब किया? तो उन्नीस सौ तिरासी में किया। इस सिद्धांत के अंतर्गत तीन कारकों पर बल दिया गया जो निम्न है। कौन कौन कारक है पहला देखेंगे। बुद्धि का वह स्वरूप एकाकी न होकर के बहुकारकीय होता है। ये बोले बुद्धि एकाकी न होकर के बहुकारकीय होता है तथा प्रत्येक बुद्धि एक दूसरे से अलग होता है। बात सही है। तीस दूसरा फैक्ट ये बोले कि प्रत्येक ज्ञान और बुद्धि एक दूसरे से स्वतंत्र होती है। बुद्धि के विभिन्न प्रकारों में एक दूसरे के साथ अंतःक्रिया करने की प्रवृत्ति पाई जाती है। प्रत्येक व्यक्ति में विलक्षण योग्यता होती है। गार्डनर ने जो है आठ प्रकार का बुद्धि का वर्णन किया है। देखेंगे कौन कौन है।
इन्होंने आठ प्रकार के बुद्धि के बारे में बताया। पहला, भाषाई बुद्धि। इस प्रकार की बुद्धि से भाषा संबंधी क्षमता का विकास होता है। दूसरा, तार्किक गणितीय बुद्धि। यह बुद्धि का अंग तार्किक योग्यता एवं गणितीय कार्यों से संबंध होता है, जो आपका तार्किक गणितीय बुद्धि कहलाता है। स्थानिक बुद्धि, इस तरह की बुद्धि का उपयोग अंतरिक्ष यात्रा के दौरान मानसिक कल्पनाओं को चित्र का स्वरूप देने में किया जाता है। ठीक है। चौथा है शारीरिक गतिक बुद्धि। इस प्रकार का बुद्धि का प्रयोग सूक्ष्म एवं परिष्कृत समन्वय के साथ शारीरिक गति से संबंधित कार्यों में, जैसे कि नृत्य, सर्कस, व्यायाम, उन लोगों में शारीरिक गति बुद्धि पाया जाता है। ठीक है। नेक्स्ट आपका है वही शारीरिक गति बुद्धि के बारे में है, कोई बात नहीं, आप लोग जान ही गए हैं। जो नृत्य करता है, सर्कस करता है, व्यायाम करता है, उसमें शारीरिक गति बुद्धि पाया जाता है ताकि वो समन्वय स्थापित कर सके। नेक्स्ट आपका बताया सांगीतिक बुद्धि। इस प्रकार के ज्ञान का उपयोग संगीत के क्षेत्र में होता है। ठीक है। और यहाँ समझने वाली चीज है क्या चीज, अंतःपारस्परिक बुद्धि और अंतःव्यक्तिगत बुद्धि। ठीक है ना, जिसको हम लोग इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल बोलते हैं। ठीक है ना, इसको इंट्रा बोलते हैं लेकिन इंटर रिलेटेड भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। इंट्रापर्सनल कहिए तो बात एक ही है, या इंट्रा रिलेटेड कहिए तो ही बात एक ही है। तो इंट्रापर्सनल क्या होता है, इस प्रकार के ज्ञान का उपयोग सामाजिक व्यवहार में होता है, जो इसके अंतर्गत कौन कौन आता है, दार्शनिक और आध्यात्मिक नेता सब इसके अंतर्गत आता है। और दूसरा आता है आपका इंटरपर्सनल। इस प्रकार का बुद्धि का प्रयोग आत्मबोध, पहचान एवं स्वयं की भावनाओं एवं कौशल क्षमताओं को जानने में होता है। ठीक है। और इसके अंतर्गत परामर्शदाता जो आता है वो सब आते हैं, राजनीतिक आते हैं, सामाजिक कर्ता आते हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये दोनों में बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों सबको, इंट्रा में और इंटर में, तो ऐसा गलती मत कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट आपका है नैसर्गिक बुद्धि या प्राकृतिक, जिसको बुद्धि बोलते हैं। इस प्रकार के ज्ञान का संबंध वनस्पति जगत यानी कि पेड़ पौधे जो कि प्राकृतिक से रिलेटेड हो, जीव जंतु या प्राणी समूह, प्राकृतिक सौंदर्य को परखने इत्यादि में होता है। तो ऐसे व्यक्तियों में इस बुद्धि का प्रयोग प्राकृतिक के बारे में जानने में उपयोग होता है। तो इन्होंने गार्डनर महोदय ने आठ प्रकार के बुद्धि के बारे में बताया, जो कि आपने देखा। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका है फ्लूइड तथा क्रिस्टलाइज सिद्धांत। ठीक है ना, जिसको कौन दिया बताइए आप लोग। क्रिस्टलाइज सिद्धांत या फ्लूइड सिद्धांत दोनों बात एक ही है, जिसको rb kattal ने दिया। तरल बुद्धि वंशानुक्रम कुशलता अथवा केंद्रीय नाड़ी संस्थान की दी हुई विशेषता पर आधारित एक सामान्य योग्यता है। यह सामान्य योग्यता संस्कृति से ही प्रभावित नहीं होती, बल्कि नवीन एवं विगत परिस्थितियों से भी प्रभावित होती है। दूसरी ओर जिसको हम लोग ठोस बुद्धि भी कहते हैं, एक प्रकार की सामान्य योग्यता है जो अनुभव, अधिगम तथा वातावरण संबंधी कारकों पर आधारित होती है। तो ये आपका क्रिस्टलाइज सिद्धांत कहलाता है। इसको rb kattal महोदय ने दिया था। नेक्स्ट आपको पढ़ना है रॉबर्ट स्टर्नबर्ग का त्रिपाचीय सिद्धांत, जिसको उन्नीस सौ पचासी में लेकर के आया कौन? रॉबर्ट स्टर्नबर्ग। ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ पचासी में लेकर के आ रहे हैं महोदय। तो यह सिद्धांत रॉबर्ट स्टर्नबर्ग के द्वारा प्रतिपादित किया गया। इसके अनुसार बुद्धि वह योग्यता है जिसके अनुरूप व्यक्ति स्वयं को पर्यावरण के साथ अनुकूलित करने का काम करता है, अपने समाज एवं उद्देश्यों को पूर्ति के लिए वातावरण के कुछ घटकों का चयन करता है, समाज के लिए उन्हें प्रवर्तित करता है। तो इन्होंने रॉबर्ट स्टर्न ने बुद्धि के तीन भागों में विभाजित कर दिया है। कौन कौन? पहला घटकीय बुद्धि या विश्लेषणात्मक बुद्धि जिसको बोलते हैं। इसके अंतर्गत मनुष्य की समस्या के निराकरण हेतु सूचनाओं का विश्लेषण किया जाता है। तो किस प्रकार विश्लेषण किया जाएगा विश्लेषणात्मक बुद्धि में या घटकीय बुद्धि में, हम लोग देखेंगे। पहला ज्ञानार्जन घटक क्या होता है इसको जानेंगे। ज्ञान अर्जन घटक के अंतर्गत इस घटना के द्वारा व्यक्ति सीखता है तथा अनेक कार्यों को करने का तरीका सीखता है, सूचनाओं का संकेतन करता है। संयोजन भी ज्ञान अर्जन घटक का महत्वपूर्ण अंग है। और दूसरा आता है अधिघटक या उच्च घटक। इसके अंतर्गत व्यक्ति योजनाएं बनाता है। इस घटक के अंतर्गत व्यक्ति संज्ञानात्मक परिक्रियात्मक क्रिया पर नियंत्रण, निरीक्षण तथा मूल्यांकन करता है। और तीसरा इसके अंतर्गत आता है निष्पादन घटक। इसके अंतर्गत व्यक्ति अपने कार्य का निष्पादन करता है। तो तीन प्रकार के बुद्धि के बारे में बताया। दूसरा अनुभाविक बुद्धि, अनुभविक बुद्धि, जो इसके अंतर्गत नई समस्या के समाधान हेतु अनुभव से रिलेटेड होता है, अनुभव का उपयोग करता है। अगर कोई नया काम करना है तो जो पहले पुराना अनुभव है उसका उपयोग करता है, तो अनुभविक बुद्धि कहलाता है। तो इन्होंने तीन प्रकार के बुद्धि के बारे में चर्चा की। कौन कौन बताइए आप लोग। पहला घटकीय बुद्धि या विश्लेषणात्मक बुद्धि, दूसरा अनुभाविक बुद्धि और तीसरा व्यवहारिक बुद्धि। तो आपने देखा घटकीय बुद्धि के अंतर्गत तीन प्रकार की बात बोली। इन्हें कौन कौन? ज्ञानार्जन घटक, दूसरा अधिक घटक या उच्च घटक, तीसरा निष्पादन घटक। अब हमको पढ़ना है व्यवहारिक बुद्धि। ध्यान देंगे, व्यवहारिक बुद्धि वह बुद्धि है जिसके अंतर्गत व्यक्ति अपने दिन प्रतिदिन के जीवन में आने वाली वातावरणीय मांगों की समस्या से निपटता है। ऐसे सब बुद्धि वाले व्यक्ति स्वयं को नवीन वातावरण में आसानी से स्थापित कर लेता है, बिहेवियर से रिलेटेड रहता है। तो इस प्रकार की बुद्धि को हम लोग व्यवहारिक बुद्धि बोलते हैं। अब आपको पढ़ना है बहुआयामी बुद्धि।
Multi Dimensional intelligence क्या होता है इसको देखेंगे। देखिए, बहुआयामी बुद्धि का शाब्दिक अर्थ होता है एक व्यक्ति के अंदर क्या चीज, विभिन्न प्रकार के कौशलों का विकास होना, अर्थात उसमें सामाजिक समझ, राजनीतिक समझ, समस्या समाधान से संबंधित समझ, नेतृत्व का गुण इत्यादि जो सब व्यक्ति में होगा उस व्यक्ति को क्या बोला जाता है, बहुआयामी बुद्धि वाले व्यक्ति बोला जाता है। ठीक है, तो केली तथा Thurston नामक व्यक्ति ने बताया कि बुद्धि का निर्माण प्राथमिक मानसिक योग्यताओं के द्वारा होता है। केली के अनुसार बुद्धि का निर्माण उन योग्यताओं से होता है जो वाचिक योग्यता, गामक योग्यता, सांख्यिक योग्यता, यांत्रिक योग्यता, सामाजिक योग्यता, संगीतात्मक योग्यता, स्थानिक संबंधों के साथ उचित ढंग से व्यवहार करने की योग्यता, रुचि और शारीरिक योग्यता, ये सब इसके अंतर्गत आता है। Thurston का मत है कि बुद्धि इन प्राथमिक योग्यताओं का समूह होता है जो प्रत्यक्षीकरण संबंधी योग्यता, तार्किक योग्यता, सांख्यिकी योग्यता, समस्या समाधान की योग्यता, स्मृति संबंधी योग्यता को भी ध्यान में रखने का काम करता है। और अधिकतर मनोवैज्ञानिकों ने केली एवं Thurston के बुद्धि सिद्धांतों की आलोचना की, किंतु अधिकतर वैज्ञानिकों ने यह भी माना कि बुद्धि का बहुआयामी होना निश्चित तौर पर संभव है, बुद्धि बहुआयामी होता है। तो बहुआयामी बुद्धि होने के कारण कुछ लोग कई प्रकार के कौशलों में निपुण होते हैं, अगर नहीं होते तो उनमें बहुआयामी बुद्धि नहीं होता तो इन इतना प्रकार के कौशल कैसे विकसित हो जाता। तो बहुत मनोवैज्ञानिक का मानना है कि बुद्धि बहुआयामी होता है। तो आगे हम लोग पढ़ेंगे क्या चीज, इंटेलिजेंट intelligence टेस्टिंग, यानी कि बुद्धि प्रशिक्षण परीक्षण क्या होता है, इसके बारे में हम लोग अगले क्लास में देखेंगे। जो साथी हमारे चैनल पर नए हैं आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा दीजिएगा ताकि हमारा कोई भी नोटिफिकेशन जाए तो आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुंच सके। और इस वीडियो को आप अपने सारे दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि वे भी देख सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।